और फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए class 7 math chapter 1 के प्रश्नावली 1.3 को बताने वाला हूं। ऑलरेडी हमने 1.1 को कंप्लीट कर लिया, इसके साथ साथ हमने 1.2 को भी कंप्लीट कर लिया है। आज हम आप सभी के साथ 1.3 को पढ़ने वाले हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं class 7 math chapter 1, जिसका नाम है पूर्णांक, और आज हम प्रश्नावली 1.3 की बात करने वाले हैं, मतलब 3 को बनाने के बारे में सीखेंगे कैसे हमें 3 को बनाना है। तो 1.3 का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात करना है। Find the value of this product, English में इसे हम कहेंगे find the value of this product. तो सबसे पहला ए जो क्वेश्चन है वो हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है minus thirty, minus thirty bracket में है, डिवाइड में क्या है, टेन है। अब हमें अभी तक जो पहले के क्वेश्चंस थे उसमें हमने जोड़ पढ़ा है, घटाव पढ़ा है, मतलब ऐड और सब्सट्रैक्ट पढ़ा था, मल्टीप्लिकेशन भी पढ़ा था। अब हम डिवाइड पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम इस चैप्टर में डिवाइड पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए इसको हम दो तरीके से बनाएंगे। सबसे पहले तो हम 10 से माइनस तीस में भाग देंगे। तो आपको पता है टेन थ्री जा थर्टी होता है, टेन थ्री जा थर्टी हो जाएगा और ये हमारा कट जाएगा, लेकिन साइन जो ये है वो माइनस यहाँ पे आके लग जाएगा, तो माइनस थ्री भी आंसर हो सकता है। दूसरा तरीका ये है कि आपने यहाँ पे देखा है कि यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस थर्टी डिवाइड टेन, तो हमें तो ये पता है ना टेन थ्री जा थर्टी होता है, तो हम डायरेक्टली भी यहाँ पे माइनस थ्री लिख सकते हैं और यही इसका उत्तर भी होगा, यही इसका आंसर होगा। इस तरह से अब हम बी की तरफ बढ़ते हैं। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न में भी हमारा डिवाइड ही है, जिसमें कह रहा है फिफ्टी डिवाइड माइनस फाइव, अर्थात फिफ्टी में हमें भाग करना है किससे, माइनस पांच से। तो पांच के टेबल को कितना बार पढ़ेंगे कि फिफ्टी आएगा, तो टेन टाइम पढ़ेंगे। अगर दस बार हम फाइव के टेबल को पढ़ते हैं तो पांच दहा पचास हो जाता है, तो यहाँ पे टेन आ जाएगा, लेकिन साइन किसका है, माइनस का, तो माइनस का होगा। यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे अगर माइनस का साइन लगा हुआ है, अगर दो साइन लगा हुआ होता ना, अगर दो साइन लगा होता, इसमें भी फिफ्टी में भी माइनस का साइन लगा होता और माइनस फाइव होता, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाता, लेकिन साइन तो एक ही के साथ है, मतलब फिफ्टी वाला जो संख्या है वो प्लस में है और फाइव वाला जो संख्या है वो माइनस में है, तो प्लस माइनस क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, इसलिए यहाँ पे ये माइनस टेन हो जाएगा। आपने देखा कि माइनस टेन ही इसका उत्तर भी है। अब हम सी की तरफ बढ़ते हैं। हमारा प्रश्न कहता है minus thirty six divide minus nine. अभी मैंने आपको समझाया था अगर दोनों तरफ माइनस होगा तो माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे हमें देखना है कि माइनस थर्टी सिक्स में डिवाइड करना है हमें नाइन से, तो नाइन का टेबल कितना बार पढ़ेंगे कि थर्टी सिक्स आएगा? फोर टाइम पढ़ेंगे, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। तो सबसे पहले तो ये फोर हो जाएगा, फोर टाइम में नाइन जो है वो थर्टी सिक्स को काट देगा पूरी तरह से। लेकिन यहाँ पे साइन का थोड़ा सा टेंशन हो गया कि साइन कौन सा लगाऊं, तो इधर भी माइनस है, इधर भी माइनस है, तो माइनस माइनस मिलके क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। और आपको मैंने कल भी बताया था, मतलब पिछले क्लास में बताया था कि प्लस के साइन को तो लिखने की जरूरत है नहीं, हाँ माइनस की साइन अगर होगी तब लिखने की जरूरत होगी, लेकिन प्लस के साइन को तो लिखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे फोर जो है वही इसका आंसर हो जाएगा। अब हम अगले प्रश्न डी की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न कहता है minus forty nine divide forty nine. अब देख लीजिए यहाँ पे एक ट्रिकी प्रश्न आ गया है, माइनस फोर्टी नाइन है और इसे डिवाइड भी किससे करना है, फोर्टी नाइन से ही करना है। तो एक यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, तो फोर्टी नाइन में अगर फोर्टी नाइन से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा ना। लेकिन साइन तो यहाँ पे एक ही है, वो भी माइनस का है और इधर तो कुछ लगा हुआ नहीं है, तो यहाँ पे साइन माइनस हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये साइन माइनस है और इसके आगे कुछ नहीं है, इसका मतलब प्लस है, तो प्लस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे माइनस वन का साइन आ गया। यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे कि माइनस वन इसका उत्तर दिया हुआ है। अब हम अगले प्रश्न ई की तरफ बढ़ते हैं। हमारा ई प्रश्न क्या कहता है, ई कहता है थर्टीन डिवाइड ब्रैकेट में माइनस टू है और प्लस वन है। ये थोड़ा सा आपको अजीब सा प्रश्न लगेगा क्योंकि अभी तो आपने डिवाइड का बहुत सारा क्वेश्चन किया है, अब इसमें प्लस भी आ गया, माइनस भी आ गया, मल्टीप्लाई भी आ गया है, तो अब इसको आराम से समझिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, थर्टीन को ले लेते हैं, डिवाइड को रहने देते हैं और ब्रैकेट के अंदर का काम करते हैं। पहले ब्रैकेट के अंदर का काम करते हैं, क्योंकि अगर इस प्रकार के प्रश्न आपको दिए जाएं तो हमेशा याद रखिए जो ब्रैकेट के अंदर होते हैं ना, उनका काम सबसे पहले करते हैं। यहाँ पे कुछ बातें आपको कॉपी में और नोट करना होगा, वो नोट कर लीजिए। हमेशा आपको क्या करना है, पहले हमें ब्रैकेट का काम करना होता है, याद रखिएगा पहले नंबर पे ये हमारा ब्रैकेट का काम करना होता है। इसके बाद हमें भाग का काम करना होता है, ये हमारा दूसरे नंबर पे आएगा। तीसरे नंबर पे हमारा गुना आता है, इसके बाद हम गुना का काम करते हैं। चौथे नंबर पे अगर हम बात करें, पहले ब्रैकेट, फिर भाग, फिर गुना, फिर आता है जोड़, ये हमारा चौथे नंबर पे आता है जोड़ का काम। लास्ट में हमारा आता है घटाव का काम, ये पांचवें नंबर पे आता है। याद रखिएगा सबसे पहले हमें ब्रैकेट का काम करना है, फिर हमें डिवाइड का काम करना है, फिर हमें मल्टीप्लाई का काम करना है, फिर हमें ऐड का काम करना है और फिर हमें सब्सट्रैक्ट का काम करना है। हिंदी में इसको कहते हैं सबसे पहले ब्रैकेट, इसको हम का के नाम से भी जानते हैं। सबसे पहले हमें का का काम करना होता है, फिर भाग का, फिर गुना का, फिर जोड़ का, फिर घटाव का। तो इस तरह से आप यहाँ पे देखिए, भाग तो बाद में है, सबसे पहले तो हमें ब्रैकेट का काम करना पड़ेगा ना। तो पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस दो और प्लस वन, और ये ब्रैकेट के अंदर है, तो सबसे पहले ब्रैकेट का काम करेंगे, फिर थर्टीन डिवाइड और माइनस दो और प्लस वन है, इसका मतलब क्या है, ये माइनस वन हो जाएगा ना। फिर क्या होगा, थर्टीन डिवाइड माइनस वन, तो अब इसका आंसर क्या होगा, माइनस थर्टीन हो जाएगा, क्योंकि किसी भी संख्या में अगर हम माइनस से डिवाइड करते हैं तो उसका उत्तर तो माइनस थर्टीन ही आएगा। यहाँ पे दिया भी है कि माइनस थर्टीन, लेकिन इस वाले फॉर्मूला को आप याद रखिएगा, ये आपके बड़े काम की चीज है, बहुत काम आएगा अभी। अब हम अगले प्रश्न एफ की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कहता है जीरो डिवाइड माइनस ट्वेल्व, मतलब हमें माइनस ट्वेल्व में जीरो से डिवाइड करना है। यहाँ पे मैं आपको पहले की तरह बताना चाहूंगा, चाहे गुना की बात हो या भाग की बात हो, अगर उसके नसीब में जीरो है तो वो बड़े से बड़े संख्या को खा जाता है, बिल्कुल समाप्त कर देता है, ध्वस्त कर देता है, इसको राख बना देगा। जीरो से जैसे ही भाग आप बारह को करोगे या किसी भी संख्या को, बारह करोड़ को ही क्यों ना कर लो, वो बारह करोड़ को भी क्या बना देगा, जीरो बना देगा। तो इसलिए याद रखिएगा, किसी भी संख्या को अगर हम जीरो के साथ मल्टीप्लाई अर्थात गुना और डिवाइड अर्थात भाग करते हैं तो वो उस संख्या को जीरो बना देता है। साथ ही साथ ये कोई भी स्टाइल लेके बैठा हो, माइनस लेके बैठा हो, प्लस लेके बैठा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है जीरो को। जीरो सबको खा के क्या कर देता है, ध्वस्त कर देता है, जीरो ही बना देता है। तो इस प्रकार से इसका उत्तर जीरो ही होगा। अब हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा कहता है नंबर जी। नंबर जी क्या कहता है, माइनस थर्टी वन है, माइनस थर्टी वन को ब्रैकेट में ले लिए है, फिर डिवाइड है, फिर ब्रैकेट के अंदर है माइनस थर्टी और फिर प्लस माइनस वन। अब इसे बंद कर दिया गया है। तो अभी मैंने आपको बताया था सबसे पहले हमें ब्रैकेट का काम करना है, तो माइनस थर्टी वन और डिवाइड को आप ऐसे ही रहने दीजिए। इसके बाद हम ब्रैकेट के अंदर चलते हैं तो ये माइनस थर्टी हो जाएगा और प्लस और माइनस मिलके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। प्लस और माइनस मिलके माइनस हो जाएगा और वन का वन उतर जाएगा। अब हम फिर क्या करेंगे, minus thirty one divide minus thirty और माइनस वन। यहाँ पे एक आ, बड़ा ही ट्रिक है, आपको बताना पड़ेगा कि क्या होगा माइनस थर्टी और माइनस वन मिलके, तो ये दोनों तो जुड़ जाएगा, आपको पता है ये दोनों का जोड़ हो जाएगा, माइनस थर्टी वन हो जाएगा। आप कहोगे कैसे, तो मैंने आपको कल वाले वन पॉइंट टू में बताया था कि साइन हमेशा बड़े संख्या का होता है। अब देखिए यहाँ पे भी माइनस थर्टी वन और डिवाइड में माइनस थर्टी वन, मतलब माइनस इकतीस को अगर माइनस इकतीस से भाग दोगे तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखो कि इकतीस को इकतीस से भाग दोगे तो क्या होगा, वन होगा, और माइनस और माइनस कट के क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस लिखने की जरूरत है नहीं, तो यहाँ पे वन आ गया। अगला प्रश्न हमारा कहता है एच। अब एच हमारा प्रश्न कहता है कि ब्रैकेट में है माइनस थर्टी सिक्स भागा बारह, फिर ब्रैकेट बंद है और बाहर में थ्री है। तो इसमें सबसे पहले काम हमें क्या करना है, ब्रैकेट का काम करना है, का का काम करना है। तो ब्रैकेट के अंदर माइनस थर्टी सिक्स भागा बारह करेंगे और फिर ये भागा बाहर रहेगा तो इसे बाहर ही रहने देते हैं। तो बारह का हम बारह, बारह दूना चौबीस और बारह तिहाई छत्तीस, तो भाग देने पर कितना आया, तीन आया। और यहाँ पे साइन किसका हो जाएगा, माइनस का, क्योंकि यहाँ तो कोई साइन है नहीं। अगर यहाँ भी माइनस का साइन होता और यहाँ भी माइनस का साइन होता तो ये दोनों मिलके प्लस का साइन हो जाता, लेकिन यहाँ पे साइन तो एक ही है। अब क्या करेंगे, माइनस थ्री ये भी है, अब ये बाहर में भी है थ्री। अब माइनस थ्री से थ्री में भाग दोगे तो सबसे पहले तो ये याद रखो, थ्री से थ्री में डिवाइड करोगे, भाग दोगे तो क्या होगा, वन होगा, और साइन इसमें एक ही तरफ है तो ये साइन माइनस का यहाँ पे लग जाएगा, अर्थात माइनस वन जो है इसका उत्तर हो जाएगा। अब हम आई की तरफ बढ़ते हैं। आई हमारा प्रश्न क्या कहता है, आई कहता है ब्रैकेट में है माइनस सिक्स, फिर ब्रैकेट बंद, प्लस फाइव, फिर ब्रैकेट बंद, डिवाइड, ब्रैकेट फिर से चालू है और माइनस दो और प्लस वन। ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले हमें क्या काम करना है, ब्रैकेट का काम करना है। तो दोनों तरफ ब्रैकेट है तो हम दोनों तरफ का काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इधर वाले ब्रैकेट का काम करते हैं, माइनस सिक्स और प्लस फाइव लिख लेते हैं, यही होगा। फिर डिवाइड देते हैं, अब इधर क्या होगा, माइनस टू प्लस वन। फिर अब माइनस सिक्स में से फाइव जाएगा तो ये माइनस वन बच जाएगा, फिर डिवाइड बच जाएगा और ये भी माइनस वन बच जाएगा, बच जाएगा ना। तो माइनस माइनस तो पहले चला गया। अब हमारा दूसरा प्रश्न कहता है ए, बी और सी के निम्नलिखित मानों में से प्रत्येक के लिए A divide B plus C is not equal to A divide B plus, फिर से ब्रैकेट ए डिवाइड सी को सत्यापन करना है। मतलब इसे हमें प्रूफ करना है। आपको जो ये दिया गया है ना, इसके हिसाब से हमें इसे प्रूफ करना है क्या एल एच एस जो है वो आर एच एस के बराबर है। तो यहाँ पे हमें ए की वैल्यू दी गई है, बी की वैल्यू दी गई है और सी की वैल्यू दी गई है। इस हिसाब से अब हम क्वेश्चन को यहाँ पे बनाएंगे। सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ पे ए का वैल्यू 12 दिया हुआ है, बी का वैल्यू माइनस फोर दिया हुआ है और सी का वैल्यू टू दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम एल एच एस को लेते हैं। L H S, L H S का मतलब मैंने कल समझाया था, लेफ्ट हैंड साइड है जिसमें है A divide B plus C. अब हम क्या देखेंगे कि ए का वैल्यू कितना है, ट्वेल्व है, तो यहाँ पे हम ट्वेल्व लिख दिए। अब हम डिवाइड का ऑप्शन देंगे और फिर हम ब्रैकेट में b plus सी लिखेंगे, तो b कितना है माइनस फोर प्लस सी कितना है टू, इसे ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब हम ट्वेल्व फिर से लिखेंगे डिवाइड, पहले तो हमें ब्रैकेट का काम करना है ना, तो ब्रैकेट के काम में देखेंगे कि ये माइनस टू हो जाएगा, यही होगा, माइनस टू ही बचेगा ना, क्योंकि ये प्लस है और ये माइनस है, और माइनस में से ये घट जाएगा तो माइनस टू बचेगा, साइन बड़े का रह जाएगा। अब हम करेंगे क्या, ट्वेल्व डिवाइड माइनस टू, मतलब अगर बारह में दो से भाग देते हैं तो छह आएगा, लेकिन साइन यहाँ पे माइनस का है तो माइनस लग जाएगा, यहाँ पे माइनस सिक्स हो गया। अब देखिए इसके उत्तर में भी माइनस सिक्स ही दिया गया है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे पहला जो एल एच एस है वो माइनस सिक्स आ चुका है। अब हम सेम काम आर एच एस के लिए भी करेंगे। अब हम आर एच एस को लेते हैं। आर एच एस में हमारा क्या कह रहा है, आर एच एस में ऊपर देखिए यहाँ पे कह रहा है ए ए डिवाइड बी है, ठीक है, इसे लिख लेते हैं ए डिवाइड बी, और प्लस में क्या दिया हुआ है, प्लस में दिया हुआ है ए डिवाइड सी, तो ठीक है, अब हम इसे भी लिख लेते हैं A divide C, A divide C. A की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व है, तो ए के जगह पर हमने ट्वेल्व रख दिया और डिवाइड के जगह पर डिवाइड की वैल्यू, और बी के जगह पे हम रखेंगे फिर माइनस फोर, और इसको ब्रैकेट में डाल देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। फिर प्लस का साइन होगा, फिर ए की वैल्यू कितनी है, बारह है, फिर डिवाइड का साइन देंगे और सी की वैल्यू क्या है, टू है, इसे भी ब्रैकेट में डाल देते हैं। अब हम क्या करेंगे, बारह डिवाइड माइनस फोर, मतलब बारह में माइनस चार से भाग देंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, कोई Doubt नहीं है ना, क्योंकि चार तिहाई बारह होगा और तीन के आगे ये माइनस का साइन लग जाएगा। समझ में आ रहा है सभी को। फिर प्लस का साइन देंगे और दो से अगर बारह में भाग देते हैं तो छह हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई माइनस का साइन नहीं है इसलिए यहाँ पे माइनस का साइन नहीं आया है। अब छह में से तीन चला जाएगा तो क्या बच जाएगा, तीन बच जाएगा। अब गौर कीजिए, हमने एल एच एस में कितना लिया था, हमारा एल एच एस जो लिए थे, एल एच एस का वैल्यू कितना आया था, माइनस सिक्स आया था, और वहीं पे आर एच एस का वैल्यू जो है वो तीन आया था। तो ये बराबर तो नहीं हुआ ना, अगर ये बराबर नहीं है तो इसका साइन क्या होगा, इज नॉट इक्वल टू को हम बराबर लिख के ऐसे काट देंगे, इसका मतलब क्या हुआ, ये बराबर नहीं है, और यहाँ पे वही कह रहा है कि ये बराबर नहीं है। तो इस तरह से आपका यहाँ पे ए प्रश्न सॉल्व हो गया है। अब हम बी प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बी में भी हमारा वैल्यू दिया हुआ है A equal to ten, B equal to one और सी इक्वल टू वन। अब सेम कंडीशन हमें यहाँ भी लेना है। सबसे पहले हम एल एच एस लेंगे और याद रखिएगा एल एच एस हम कहाँ से लेते हैं, तो एल एच एस हमारा ये जो एल एच एस हमने बताया है बराबर के पहले का, और ये जो है वो आर एच एस है। तो हम सबसे पहले एल एच एस पे काम करेंगे। तो एल एच एस हमारा क्या कहता है, A divide B plus C, ये हमारा एल एच एस है जो क्वेश्चन में दिया गया था। तो अब ए के जगह पर यहाँ पे वैल्यू जो है वो क्या दिया है, माइनस टेन दिया है, तो ए के जगह पर हम माइनस टेन ले लेते हैं डिवाइड, और बी का वैल्यू क्या है, वन है, और सी का वैल्यू भी वन है। चलिए बहुत अच्छा है, माइनस टेन डिवाइड, पहले तो ब्रैकेट का काम करना है ना, तो वन और वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। माइनस टेन डिवाइड टू क्या हो जाएगा, फाइव, और साइन क्या लग जाएगा, माइनस का, मतलब माइनस फाइव आ गया ना। एल एच एस का हमारा वैल्यू कितना आ गया है, माइनस फाइव। सेम कंडीशन हम आर एच एस के लिए भी करेंगे। अब हम एल एच एस तो निकाल लिए, अब हम आर एच एस के लिए करते हैं। आर एच एस में फॉर्मूला क्या क्वेश्चन में दिया गया था, A divide B, okay, plus A divide C. अब आपके मन में ये कंफ्यूजन आ रहा होगा कि ये हम मैं लिख कहाँ से रहा हूं, तो ये मैं यहां से लिख रहा हूं, ये जो क्वेश्चन में दिया हुआ था A divide B plus A divide C, तो हमने वही किया है, A divide B plus A divide C. तो अब ए के जगह पर हमने वैल्यू कितने लेने हैं, दस लेने हैं, माइनस टेन ले लिया, भागा बी के जगह पे क्या लेंगे, वन लेंगे और ब्रैकेट को बंद कर देंगे। फिर साइन हम प्लस का देंगे और फिर ए के जगह पे वैल्यू हम किस चीज का लेंगे, माइनस दस का लेंगे और डिवाइड वन कर देंगे। सी का वैल्यू वन ही है। अब माइनस दस में अगर आप एक से भाग देते हो तो क्या होगा, माइनस दस ही होगा ना, प्लस माइनस दस में फिर से एक से भाग देते हो तो क्या होगा, ये भी माइनस दस ही होगा, मतलब माइनस दस और माइनस दस क्या हो जाएगा, माइनस बीस हो जाएगा। कोई Doubt नहीं है आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए माइनस बीस है, यहाँ पे भी एक प्रॉब्लम आ गया, एल एच एस में तो माइनस फाइव था और आर एच एस में क्या आ गया, माइनस बीस आ गया। तो आप क्या लिखोगे, L H S is not equal to R H S, मतलब ये दोनों की वैल्यू जो है वो आपस में बराबर नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पे भी माइनस बीस होता और यहाँ पे भी माइनस बीस होता तो हम लिखते L H S equal to R H S. अब हम तीसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा क्या कहता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना है, जिसमें पहला प्रश्न है 369, मतलब तीन सौ उनहत्तर को किस चीज से डिवाइड किया जाए कि उसकी वैल्यू फिर से तीन सौ उनहत्तर ही हो जाए। तो अगर एक से हम तीन सौ उनहत्तर को भाग देते हैं तो क्या होगा, तीन सौ उनहत्तर ही हो जाएगा ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वन। वन से अगर हम डिवाइड करते हैं तो फिर से वो उतना ही हो जाएगा। अब हमारा बी प्रश्न क्या कहता है, बी प्रश्न कहता है minus seventy five divide dash equal to minus one, मतलब माइनस सेवेंटी फाइव को किस चीज से डिवाइड करोगे कि वो माइनस वन हो जाए। तो अगर मान लो माइनस सेवेंटी फाइव को अगर हम डिवाइड कर देते हैं सेवेंटी फाइव से ही, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा ना, क्योंकि इधर तो माइनस है नहीं, अगर इधर भी माइनस लगा हुआ होता तो ये प्लस हो जाता, लेकिन यहाँ पे माइनस इस साइड लगा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माइनस वन। इसकी अगर वैल्यू हम अगर यहाँ पे हम सेवेंटी फाइव से इसको डिवाइड कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, ये वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। अब इसके हम सी प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सी प्रश्न हमारा कहता है minus two hundred six divide dash equal to one, मतलब दो सौ छह को किस चीज से अगर हम भाग करेंगे कि वन हो जाए। तो याद रखिएगा अगर माइनस दो सौ छह को अगर हम माइनस दो सौ छह से ही भाग कर दें तो दो सौ छह से दो सौ छह में भाग करेंगे तो एक हो जाएगा, और माइनस और माइनस कट के प्लस हो जाएगा। तो मतलब हम यहाँ पे लिखेंगे कि अगर हम माइनस टू सिक्स से इसको डिवाइड कर देते हैं तो वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब हम डी प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा डी प्रश्न देखते हैं, minus eighty seven divide dash equal to eighty seven. तो कह रहा है माइनस एटी सेवन में ऐसे किस चीज से हम डिवाइड करें कि उसकी वैल्यू जो है वो एटी सेवन आ जाए। तो माइनस एटी सेवन को अगर माइनस वन से डिवाइड कर दो तो माइनस माइनस कट जाएगा और भाग दोगे तो कितना आएगा, एटी सेवन आएगा। तो यहाँ पे हम माइनस वन लिखेंगे। ई प्रश्न हमारा कहता है किस चीज को हम एक से भाग दें कि वो माइनस एटी सेवन हो जाए। तो स्वाभाविक सी बात है, आपको सिंपल सा बात है, एटी सेवन को ही एटी माइनस एटी सेवन को अगर एक से भाग दोगे तो वो माइनस एटी सेवन हो जाएगा। एफ प्रश्न हमारा कहता है डैश को 48 से भाग देने पे माइनस वन होगा, तो 48 से ही 48 में भाग दे दो, मतलब माइनस फोर्टी एट में अगर हम 48 से भाग दे देते हैं, माइनस फोर्टी एट में अगर हम 48 से भाग दे देते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस वन नहीं हो जाएगा, क्योंकि 48 से 48 तो एक नंबर में कट जाएगा और माइनस एक तरफ बच जाएगा तो ये माइनस का साइन लग जाएगा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि आपके यहाँ पे जो तीसरा प्रश्न था रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, वो भी समाप्त हो गया। समाप्त नहीं हुआ, इसमें और भी प्रश्न है। वेट वेट वेट, यहाँ पे जी भी है, जी में कह रहा है twenty divide dash equal to two, मतलब 20 में किस चीज से भाग दिया जाए कि वैल्यू माइनस टू के बराबर आ जाए। तो देखिए 20 में अगर आप माइनस टू से डिवाइड कर देते हो, देखो 20 में अगर आप माइनस टू से डिवाइड कर देते हो तो टू वन जा टू चला जाएगा, जीरो आएगा, फिर ये जीरो आएगा तो ये टेन हो जाएगा। तो ये टेन माइनस लग जाएगा ना इसके साथ, क्योंकि माइनस दो से भाग दे रहे हैं। तो यही कह रहा है कि माइनस दस अगर यहाँ पे लिख देते हैं तो वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस टू के बराबर आ जाएगा। अगला प्रश्न हमारा एच कहता है dash divide four equal to minus three, किस चीज से हम फोर को डिवाइड करेंगे कि वो माइनस थ्री हो जाए। तो देखिए आपको क्या करना है, फोर के टेबल में देखना है कि इससे इसको मल्टीप्लाई कर दो, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, फोर इंटू माइनस थ्री कितना हो जाता है, माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। इसी माइनस ट्वेल्व को यहाँ पे डाल दो। अब मैं आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूं, क्योंकि हो सकता है कि इस प्रश्न में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो कि कैसे कैसे हो गया। तो आप देखिए जैसे ये डिवाइड वाले क्वेश्चन है ना, तो ये जो जिस चीज से हमें भाग करना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है डैश, फिर डिवाइड करना है फोर से और लिखा हुआ है माइनस थ्री, तो इसमें क्या भरेंगे, कुछ नहीं भरना है, इसी इसी दोनों को गुना कर दो और जितना होगा इसको इसमें भर दो, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे कह रहा है कि अब यहाँ पे क्या भरेंगे, अब यहाँ पे तो कह रहा है कि पहले ही अंक दे दिया है, तो अब 20 में 2 से भाग कर दो, जितना होगा उसको यहाँ पे रख दो। फिर यहाँ पे भी हम वही करते कि यहाँ पे हमारा पहला वाला पॉइंट खाली था, तो 41 में अगर तुम माइनस वन से डिवाइड कर दो, जितना होगा उसको यहाँ पे लिख दो। ऐसे करके डिवाइड और मल्टीप्लाई के माध्यम से भी आप इन प्रश्नों को बना सकते हो।
चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न हमारा कहता है ऐसे पांच पूर्णांक युग्म ए बी लिखिए ताकि a divide equal to minus three हो। ऐसा एक युग्म सिक्स और टू है क्योंकि six divide minus two equal to three होता है। आपको दो ऐसे नंबर लेने हैं पेयर में जिसको भाग करने के बाद सिर्फ और सिर्फ क्या आना चाहिए, माइनस थ्री आना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए इसने बताया है कि एक संख्या सिक्स है और दूसरा संख्या माइनस टू है, अर्थात माइनस टू से अगर हम सिक्स में डिवाइड करते हैं तो क्या होगा, टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा और साइन तो लग जाएगा ना इसका, तो आ गया ना माइनस थ्री। तो अब ऐसे ही नंबरों के बारे में आपको बताना है। तो देखिए सिक्स और टू तो इसने लिया था, इसमें आगे बताया गया है माइनस नाइन और थ्री, मतलब थ्री से अगर माइनस नाइन में भी डिवाइड करोगे तो थ्री थ्री जा नाइन चला जाएगा और ये साइन जो है वो यहाँ पे लग जाएगा, है ना। तो ऐसे ही करके ट्वेल्व और फोर है, ट्वेंटी वन और सेवन है, ट्वेंटी फोर और एट है। ये सारे नंबर में अगर आप एक दूसरे को डिवाइड करते हो, भाग करते हो, तो आंसर क्या आएगा, माइनस थ्री ही आएगा। अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न हमारा कहता है दोपहर 12 बजे तापमान शून्य से 10 डिग्री सेल्सियस ऊपर था। दोपहर जब 12 बज रहे थे उस समय जो तापमान था, टेम्परेचर था, वो 10 डिग्री सेल्सियस से ऊपर था। यदि यह आधी रात तक 2 डिग्री सेल्सियस प्रति घंटे की दर से कम होता है, मतलब 2 डिग्री सेल्सियस एक घंटे में कम होने लगता है, तो कितना समय तापमान शून्य से 8 डिग्री सेल्सियस नीचे होगा, मतलब नीचे गिरने में कितना समय लग जाएगा। तो आधी रात का तापमान क्या होगा, मतलब मिड ऑफ नाइट में क्या टेम्परेचर होगा, इसे बताना है। सबसे पहले तो देख लीजिए 12 बजे का समय है और इस समय टेम्परेचर क्या है, 10 डिग्री सेल्सियस है। और प्रत्येक घंटे में, जैसे कि 12 के बाद जैसे ही 1 बजेगा तो ये 2 डिग्री सेल्सियस कम हो जाएगा, फिर 2 बजे क्या होगा, फिर 2 डिग्री सेल्सियस कम हो जाएगा, ऐसे करके टेम्परेचर घट रहा है। तो 12 बजे आधी रात में घंटों की संख्या क्या है, 12 है, और 12 घंटे में तापमान जो बदल रहा है वो 24 डिग्री बदल रहा है। कैसे? तो एक घंटा में 2 डिग्री बदल रहा है ना तापमान, तो 12 घंटा में कितना बदलेगा, तो 12 घंटे गुने दो मतलब 24 डिग्री सेल्सियस नीचे गिर जाएगा तापमान। तो मध्य रात्रि की अगर बात हो रही है, मिड ऑफ नाइट की बात हो रही है, तो मध्य रात्रि का तापमान क्या होगा, 10 डिग्री सेल्सियस तो था पहले से, और गिरा कितना है, 24 डिग्री सेल्सियस, मतलब 24 में से 10 चला जाएगा तो कितना बच जाएगा, 14 डिग्री सेल्सियस माइनस में। मतलब जब ये पूछ रहा है कब का, आधी रात का तापमान, तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आ जाएगा। इसके बाद 10 डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान में अंतर जो है वो 8 डिग्री सेल्सियस है, मतलब 2 डिग्री अगर 10 में से घटेगा तो 8 होगा, फिर 8 में से 2 घटेगा तो 6 होगा, फिर 6 में से 2 घटेगा तो 4 होगा, फिर 4 में से 2 घटेगा तो दो होगा, फिर दो में से दो घट ही जाएगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस होगा। उसके बाद तो वो माइनस में चलने लगेगा, क्योंकि अब प्लस वाला टेम्परेचर तो खत्म हो गया, माइनस में डिग्री चला जाएगा। तो वही कह रहा है दस डिग्री में से आठ डिग्री सेल्सियस गया और ये दोनों को माइनस माइनस जोड़ के क्या हो गया, एटीन डिग्री सेल्सियस हो गया, अठारह डिग्री सेल्सियस हो गया। तो यहाँ पे कह रहा है कि 18 degree Celsius by two degree Celsius नौ बज नौ घंटे दोपहर, मतलब 12 बजे से 9 बजे तक के बाद का समय जो है उसमें minus fourteen degree Celsius temperature के आसपास रहेगा, जो यहाँ पे बताया गया है। छठा प्रश्न हमारा कह रहा है एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए तीन नंबर अंक दिए जाते हैं। मतलब एक क्लास में टेस्ट हुआ है, एग्जाम हुआ है और जितना भी सही जवाब दे रहा है उसके लिए प्लस थ्री नंबर मिल रहे हैं। अगर कोई बच्चा गलत जवाब दे रहा है तो उसको माइनस टू, गलत जवाब के लिए उसको माइनस दो नंबर घटा दे जा, दिया जा रहा है और सही जवाब पे उसे प्लस तीन नंबर दिया जा रहा है। तो कह रहा है कि राधिका ने 20 अंक प्राप्त किए, यदि उसने 12 सही उत्तर पाए हैं तो कितने प्रश्न उसके गलत हो गए। तो सबसे पहले तो देखिए अब आपका जो प्रश्न है वो बहुत समझने वाला है। हमें राधिका द्वारा गलत प्रश्नों की संख्या जो है वो पता नहीं है, इसलिए हमने उसे एक्स मान लिया है। आप कुछ भी मान सकते हो, अल्फाबेट के कोई भी संख्या। अब आपको पता है कि सही प्रश्न के लिए तीन नंबर दिया जा रहा है और गलत प्रश्न के लिए दो नंबर काटा जा रहा है। और अगर कोई प्रयत्न नहीं किया गया, कोई काम नहीं किया गया तो उसके लिए कोई नंबर नहीं दिया गया, कोई क्वेश्चन नहीं बनाया उसके लिए कोई नंबर नहीं दिया गया। तो अब यहाँ पे कह रहा है प्लस तीन गुने बारह, क्योंकि बारह सही उत्तर है राधिका का ना, बीस क्वेश्चन टोटल थे जिसमें से उसने कितना सही किया है, बारह सही किया है, और सही उत्तर के लिए प्लस तीन नंबर मिल रहा है, तो बारह गुने सबसे पहले तो तीन हो जाएगा। ठीक है, अब कह रहा है कि प्रश्नों का भी तो हमें पता चल करना पड़ेगा ना, क्योंकि क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि उत्तर गलत कितना हुआ है। तो देखिए अब उत्तर जो है वो हमने मान लिया प्रश्नों की संख्या x, तो x इंटू माइनस टू करेंगे क्योंकि गलत प्रश्नों के लिए माइनस टू नंबर है। अब यहाँ पे टोटल नंबर कितना है, बीस है, तो हमने लिख लिया है three into twelve plus x into minus two equal to twenty, क्योंकि टोटल तो बीस नंबर का प्रश्न था। अब बारह को तीन से गुना करोगे तो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, प्लस टू को अगर x से गुना करोगे तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी हो जाएगा। तो अब समझिए बात को, थर्टी सिक्स लिखेंगे। अब अगर हम माइनस टू एक्स को बराबर के उधर लेके जाते हैं तो माइनस बराबर के उधर जाके प्लस में बदल जाएगा। अब कुछ और बातें आपको नोट करना पड़ेगा। माइनस का साइन को अगर हम बराबर के दूसरे साइड लेके जाते हैं तो वो प्लस में बदल जाता है। अगर हम जोड़ के साइन को बराबर के उस साइड लेके जाते हैं तो वो घटाव में बदल जाता है।
अगर हम गुना के साइन को बराबर के दूसरे तरफ लेके जाते हैं तो वो भाग में बदल जाता है। अगर हम भाग के साइन को बराबर के उधर लेके जाते हैं तो वो गुना में बदल जाता है। ये पॉइंट्स आपको याद रखने पड़ेंगे इन प्रश्नों को बनाने में, क्योंकि आगे अब आपको इन सभी चीजों को पढ़ना पड़ेगा। जैसे माइनस टू एक्स बराबर के इधर माइनस में है और अगर हम उसे बराबर के उधर लेके जाएंगे तो कितने में बदल जाएगा, प्लस में बदल जाएगा ना, क्योंकि माइनस जो है वो बराबर के उधर जाके किस चीज में बदल जा रहा है, प्लस में बदल जा रहा है। सेम कंडीशन यहाँ पे होगा कि जो 20 है वो बराबर के उधर है, प्लस में है, अगर उसको हम इधर लाएंगे तो वो किस चीज में बदल जाएगा, माइनस में बदल जाएगा, क्योंकि ये प्लस बीस है, बराबर के इधर आके वो माइनस बीस में बदल जाएगा और बराबर के इधर जो माइनस टू एक्स है वो उधर जाके प्लस टू एक्स हो जाएगा। थर्टी सिक्स में से ट्वेंटी जाएगा तो कितना बचेगा, सिक्सटीन बचेगा, इक्वल टू क्या होगा, टू एक्स होगा। अब क्या होगा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर हम क्या हमने अभी आपको क्या बताया है कि गुना को अगर हम बराबर के उधर लेके जाएंगे तो किस चीज में बदल जाता है, भाग में बदल जाता है। तो ये टू इंटू एक्स है ना, टू एक्स का मतलब है कि टू और एक्स के बिना में गुना का मात्रा है। अगर हम टू को इधर लेके आते हैं तो अगर गुना में है इधर तो इधर आके किस चीज में बदल जाएगा, भाग में बदल जाएगा। तो सोलह बट्टा टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और टू एट जा सोलह हो जाएगा, मतलब एक्स की वैल्यू जो है वो एट आ जाएगी। अब आपको देखना है कि एक्स की वैल्यू कितना है, एट आ गया है। ये आ, लिखा हुआ है आठ गलत प्रश्नों का प्रयास किया गया है, एट गलत प्रश्नों का प्रयास यहाँ पे किया गया है। ये हमारा मिस्टेक है, यहाँ पे हम एट लिखेंगे, आठ गलत प्रश्नों का यहाँ पे। अगला प्रश्न हमारा कहता है मोहिनी टेस्ट में माइनस पांच अंक प्राप्त करती है जबकि उसके सात सही उत्तर पाए जाते हैं। उसने कितने प्रश्नों का उत्तर गलत दिया है? तो सबसे पहले तो हम मानेंगे कि मोहिनी एक्स जो है, एक्स प्रश्नों का उत्तर जो है वो गलत माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स और वाई और जेड हम मानते हैं। हमें ये तो पता है कि उसने सात सही उत्तर दिए हैं, लेकिन कितने गलत उत्तर दिए ये तो हमें नहीं पता है। इसी कारण से हमने उसके गलत प्रश्नों की संख्या जो है उसे हम एक्स मान लिए हैं। अब हम देखते हैं कि प्रश्न में हमारे कह रहा था कि तीन नंबर जो है वो सही प्रश्नों के लिए दिया गया है और गलत प्रश्नों के लिए कितना नंबर काटा गया है, दो नंबर, माइनस दो नंबर किया गया है। उस हिसाब से हम यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले सात प्रश्न इसके सही थे तो प्लस थ्री इंटू सेवन मतलब थ्री इंटू सेवन, सात प्रश्न सही हैं, प्लस में एक्स करेंगे और into minus two equal to minus five. अब माइनस फाइव क्यों, क्योंकि टेस्ट में जो कुल संख्या था वो माइनस पांच ही उसको मिला है। अब सबसे पहले देखेंगे थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन होता है, प्लस में ये माइनस टू एक्स हो जाएगा इक्वल टू माइनस फाइव। अब ध्यान से समझिए, पिछले मतलब कि क्वेश्चन में भी मैंने आपको बताया था कि कोई चीज अगर बराबर के उधर माइनस में है तो बराबर के इधर आके वो किस चीज में बदल जाएगा, प्लस में बदल जाएगा। तो ट्वेंटी वन और ये पांच उधर माइनस में है तो इधर आके प्लस में बदल गया, ठीक है। अब बराबर, अब क्या होगा, ये माइनस टू एक्स बराबर के इधर माइनस में है और इसको अगर बराबर के उधर लेके जाएंगे तो ये प्लस में टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इक्कीस और पांच मिलके क्या होगा, छब्बीस होगा, छब्बीस इक्वल टू टू एक्स। अब कोई चीज यदि बराबर के उधर गुना में है तो बराबर के इधर आके भाग में बदल जाएगा। अगर बराबर के दूसरे साइड में वो मल्टीप्लाई में है तो बराबर के इस साइड आके वो डिवाइड में बदल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, टू को बराबर के इधर ले आएंगे तो ट्वेंटी सिक्स बाई टू, क्योंकि उधर गुना में था तो इधर आके भाग में बदल जाएगा, इक्वल टू क्या बच जाएगा, एक्स बच जाएगा। अब टू से डिवाइड करेंगे तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। मतलब थर्टीन गलत प्रश्नों का प्रयास किया गया था। अब यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है ना क्वेश्चन जो मैं समझा रहा हूँ कैसे बनाया जा रहा है, वो सारी चीजें समझ में आ रही है। अब हम सातवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न हमारा कहता है, एक उत्थापक किसी खान कूपक में छह मीटर प्रति मिनट की दर से नीचे जाता है। यदि नीचे जाना भूमि तल से 10 मीटर ऊपर से शुरू होता है तो माइनस तीन सौ पचास मीटर पहुंचने में कितना समय लगेगा। ये वीवीआई क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन, ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नीचे भूमि से 10 मीटर ऊपर से शुरू हो जाता है, भूमि से 10 मीटर ऊपर से शुरू होता है और उसे माइनस तीन सौ पचास की दूरी तय करना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि खान कूपक जो है, कूपक अब क्या होता है, मतलब किसी खान के अंदर जाने की प्रक्रिया है। सबसे पहले हमारा 10 है, इसमें से हमको क्या घटाना है, माइनस तीन सौ पचास को घटाना है। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस तीन सौ साठ हो जाएगा, ध्यान से या-, याद रखिएगा। अब 6 मीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगता है, 1 मीटर, 6 मीटर प्रति मिनट की दर से वो नीचे जाता है। तो अब देखिए अगर हम 1 metre equal to one by six metre कर लेते हैं तो ये फिर क्या हो जाएगा, 360 metre equal to 360 into one by six हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम इसको इससे काटते हैं तो सिक्स सिक्स जा और फिर ये जीरो आ जाएगा, और 60 को अगर हम 1 से गुना करेंगे तो ये हमारा 60 मीटर हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ये प्रश्न भी समा-, समाप्त हो गया। अब 60 मिनट का मतलब क्या होता है, 60 मिनट का तो मतलब होता है 1 घंटा, 1 आवर। तो वही कह रहा है माइनस तीन सौ पचास मीटर नीचे जाने में उसे कितना समय लगेगा, 1 घंटे का समय लगेगा। इस तरह से आपने देखा class 7 math chapter 1 और प्रश्नावली 1.3 यहाँ पे समाप्त हो गया। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।